नमस्कार दोस्तों सुबह सुबह का समय है और ये एलनावाद के मुख्य बजार से आपको तस्वीरे दिखा रहे हैं ठंड का समय है और आज सुबह सुबह कोई गाड़ी वाला इस बेजुबान जानवर के उपर से गाड़ी निकाल कर ले गया जिससे इस जोगी की दोनों टांगे बिल्कुल तूट गई है और दर्द के मारे इसका बूरा हाल है और जोर जोर से काफी देर से करा रहा था जो कि अब थोड़ा शान्त है हमारे चैनल की टीम में समाद सेवा में अगरनी रहने वाले रामुवतार जी के पास फोन किया जो कि जीवजन तौश से तलसे टीम को यहां पर बेज रहे हैं ताकि इसका इलाज किया जासके सभी वाहन चालकों से हमारा उन्रोध है कि क्रिप्या वाहन दीरे चलाएं क्योंकि इन वेजवानों की चीख सुनने वाले बहुत कम लोग हैं ठंड के समय में यह बेजवान जवानवर जो है कि जल्दी रोड क्रोस नहीं कर पाते इस वज़े से हादसे का शिकार हो जाते हैं कोई तेजगती से वहन जा रहा होता है तो उस वहन की चपेट में आकर इनकी टांगे भी जाती और जान भी जा सकती है तो अभी हमारे बीच में जो टीम है दिनो बावरा जीवजन तौ आस्यस्तल की जो टीम हमारे बीच पहुंट चुकी है जो इनका इलाज करेगी अभी हम आपको तश्वीरों में दिखा रहे हैं कि किस तरह से जो अपने एक्विमेंट जो साथ में लेकर रहे हैं इनके मुँपर लगाया जाएगा ताकि यह जो दर्द की वज़े से जो कराकर कहीं पर जो उनकी टीम है उनको काटे ना तो अभी सभी लोगों से यह अनुरोध है कि क्रिपयान में अपने वाहनों को दीरे चलाएं ताकि इस तरह के बेजुवान जानवर जो है हाथ से का सिकारने हो और यह संस्ता जो है बहुत इस चैबाव से जो अपनी सेवा कर रही है तश्वीरों में देख सकते हैं कि किस तरह इस डोगी के उपर यह लगा कर मुग के उपर और इसका इलाज किया जाएगा हम पुने अपने दर्ष को अनुरोद करते हैं कि अपने वहानों को दीरे चलाएं था कि इस तरह के बेजुवान जानवर जो है कभी इस चीज की चपेट मैं नाई अभी देख रहे हैं कि तश्विरों में किस तरह से जब इसको थोड़ा बहुत हिलाय डूलाय जा रहा है तो दर्ष के मारे जो कहरा रहा है और पूरी टीम जो इसको ठीक करने के लिए यहां पर पहुंची है कुछ लोग ऐसे होते हैं जो इनको इस तरहीं अवस्ता में चोड़ कर चले जाते हैं और इस टीम को देख लिए कि आप किस तरह से इसको दर्द के जो इंजेक्शन भी लगाया जाएगा और इनकी जो सेवा भाव में लगे हुए हैं अब यह जो तश्वीरे हैं जो इस हमाचार पर देख रहे हैं एल्लावाद के मुख्या बजार से सुबह से बहुत से लोग इसके पास से गुजरे लेकिन किसी ने भी इसके जो इलाज की है जो विवस्ता नहीं की है अब इसके इन्जेक्षिन के बाद इसके ऊपर डाल कर इनके जौशरे स्थल जो इन्हों ने बनाया हुआ है जहां पर जीवस्ता हों के इलाज किया जाता है वहां पर इनको लेकर जाया जाएगा अभी हम दीनु बावराजी से बात करते है जी सर आज इस डोगी के क्या दिक्कत आई है क्या समझ आई है इसकी क्या मैसुश्य आपने जा तो रोड एक्स टंट कंदर है और जा कोई जेसे पहले तो इसकी के अंदर जो कीडे पड़ी हुए थे वह दो इनके कारण आ तो जब भी क्यू कम जोर है बैसे ली अच्या कोई आदर के अगशन रही है डोगी मर्ती है तो पिछे विक्दा इसका इसका बीज़ें को जिङ तर इसका बजाए को पुस्के बटाश्य इसके बॉत बता चलेगा क्या दिक्तित्स नहीं हो प्डने आगे देखोऊ तो यह थे हमारे साथ दिन्नो बाबरा जी और इनले बताए कि हम लोग इसका ट्रेटमेंट करेंगे और जो बे जुबान जानवर है जो सुबह से करार आता इसको लेने के लिए जो है जीव जन्तु आस्यस्तल से जो टीम है आ चुकी है और ये जो तस्वीरें आप देख रहे हैं इसमाचार परी जो इलाज है इसका किया जाएग अब एलामवाद के मुख्या बजार से जो तस्वीरें आप लोग देख रहे हैं अब आप इसका कर लिए तोड़ो एक तो आप इसका आप आप अब आप